नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket With Narayan के साथ। तो गाइस हम हमेशा की तरह लेकर आए Cricket के तीन बड़े न्यूज़, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना।
Number one guys, Gautam Gambhir ने Virat Kohli को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Gautam Gambhir ने कहा कि मेरे थॉट Virat Kohli को लेकर काफी क्लियर है कि वो एक world-class cricketer है। वो काफी लॉन्ग टाइम से India टीम के लिए परफॉर्म करते आ रहा है और वो आज भी उतना ही हंग्री है जितना वो डेब्यू के टाइम पर था। वो हमेशा हंग्री होता है रन्स बनाने के लिए और यही हंगर उसे एक world-class cricketer बनाती है। और मैं श्योर हूँ कि वो काफी हंग्री रहेगा न्यूजीलैंड सीरीज के लिए और उसके बाद Australia सीरीज के लिए। और मैं श्योर हूँ कि वो न्यूजीलैंड के अगेंस्ट तीन टेस्ट मैच में काफी सारे रन्स मारेगा। और वैसे भी आप किसी प्लेयर को हर एक मैच के बाद जज नहीं कर सकते और ये बिल्कुल भी फेयर बात नहीं है। और Cricket ये एक स्पोर्ट है और इसमें आप फेल हो सकते हो और सबके हमेशा अच्छे दिन नहीं होते हैं, कभी-कभी आपके खराब दिन भी आते हैं। इसलिए मेरी सोच यही होती है कि मैं बैक करता हूँ अपने प्लेयर्स को। मेरा जॉब यही है कि मुझे बैक करना है अपने प्लेयर्स को। मेरा जॉब यही है कि मुझे बेस्ट प्लेइंग इलेवन सिलेक्ट करनी है और किसी भी प्लेयर को ड्रॉप नहीं करना है। और मैं श्योर हूँ कि सारे प्लेयर ये हंग्री है रन्स बनाने के लिए और उन सब प्लेयर्स को पता है कि अब एट टेस्ट मैचेस ये कंटिन्यूअसली खेले जाने वाले हैं, सो वो ये बात जरूर देखेंगे और अच्छा परफॉर्मेंस करने की कोशिश करेंगे। Number two guys, Parthiv Patel ने india cricket team को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Parthiv Patel ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि India को किसी भी टाइप के पिचेस की जरूरत है। India टीम ये किसी भी टीम को हरा सकती है वर्ल्ड में किसी भी पिच पर। India टीम ये करंटली बेस्ट टेस्ट टीम है और अगर बांग्लादेश सीरीज देखे तो पिच में कुछ भी नहीं था, ना पिच में सीमिंग मूवमेंट था और ना ही बॉल टर्न हो रहा था। लेकिन जिस तरह का India का स्क्वाड है बांग्लादेश के लिए वो सीरीज बिल्कुल भी इजी नहीं थी। India के दोनों पिचेस में बिल्कुल भी टर्न नहीं था, लेकिन India ने फिर भी काफी इजीली मैच जीत लिया और ये क्लास है India टीम का। और ऑब्वियसली मैं चाहता हूँ कि Rohit Sharma ये रन्स बनाए क्योंकि उसका टेस्ट फॉर्म थोड़ा खराब चालू है और मुझे ऐसा लगता है कि अक्षर पटेल को भी अपॉर्चुनिटी मिलती रहनी चाहिए। और आप न्यूजीलैंड के अगेंस्ट सीरीज जीतना चाहते हो और वो ऐसी टीम है जो आपको चैलेंज जरूर करेगी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि India ये इजीली न्यूजीलैंड को सीरीज हरा देगी। और अगर देखे तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट भी India के माइंड में जरूर रहेंगे, इसलिए India ये थ्री जीरो से जीतना चाहेगी और मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा हो सकता है। लेकिन न्यूजीलैंड India को चैलेंज जरूर करेगी और India के लिए बड़ा चैलेंज है उनका left arm seamer Mitchell Santner और अजाज पटेल होगा। India ये हमेशा स्ट्रगल करती है लेफ्ट आर्म स्पिनर के अगेंस्ट, तो ये एक India के लिए बिगेस्ट चैलेंज होगा। और वही न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड को India के बॉलर्स के सामने अच्छी बैटिंग करनी पड़ेगी, तभी जाके वो India को हरा सकते हैं। उनको बैटिंग करके पाँच सौ रन से बनाने ही पड़ेंगे, तभी न्यूजीलैंड ये India के अगेंस्ट मैच जीत पाएगी, वरना India को हराना न्यूजीलैंड के लिए इम्पॉसिबल हो जाएगा। नंबर थ्री का Shivam Dube ने अपने फेवरेट टीम को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Shivam Dube ने कहा कि मैं मुंबई में बॉर्न हुआ हूँ, मैं India के लिए खेलता हूँ, लेकिन मेरा हार्ट ये हमेशा चेन्नई में होता है, इसलिए मैं यही चाहूंगा कि मैं नेक्स्ट ईयर भी चेन्नई से ही खेलूं।
चलिए गाइस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।